हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका rubishub में। तो आज मैं बनाने वाली हूँ सिर्फ सस्ते चीज़ों से ढेर सारी मिठाई। तो पहले सभी बिस्कुट को फाड़ लेंगे। तो देखिए सभी पॉकेट को खोल लिया है। अब इसको मिक्सर जार में लेकर अब इसको दरदरा पहले पीस लेंगे। तो लीजिए पीस लिया है। अब इसको एक बर्तन में इसको निकाल लेंगे। अब इसी में डालेंगे चीनी। मैं यहाँ पर पाँच पॉकेट बिस्कुट में अढ़ाई चम्मच चीनी डाल रही हूँ। बिस्कुट मीठा होता है इसीलिए आधा डाल रही हूँ। अब इसी में डालेंगे एक पॉकेट इनो। आप यहाँ पर सोडा भी डाल सकते हैं। अब इसको मिला लेंगे। अब इसमें थोड़े थोड़े करके दूध डालकर इसका बेटर तैयार करेंगे। देखिए इसी तरह। तो देखिए दूध डालकर इसका बेटर तैयार कर लिए। आप चाहे तो दूध की जगह पर पानी भी ले सकते हैं। तो देखिए बेटर तैयार कर लिए हैं। अब मिठाई बनाने के लिए चाहिए इस तरह का कचौरी। आप बड़ा या छोटा ले सकते हैं। देखिए अब इसमें डालेंगे बेटर। आधे आधे कचौरी में डालेंगे, ये फूल कर बड़ा बन जाएगा। अब लेंगे एक पैन, इसमें पानी डालेंगे। इसको थोड़ा सा गर्म होने देंगे। अब इसमें थोड़ा सा सुंदर दिखने के लिए डाल देंगे टूटी फूटी। आप चाहो तो ऐसा बना सकते हैं। पानी गर्म हो चुका है, अब पानी में डाल देंगे। देखिए अब इसको पंद्रह मिनट तक ले ढककर पकाएंगे। तो देखिए पंद्रह मिनट हो चुका है। अब इसको देख लेते हैं। अब एक लकड़ी लेंगे, चाहे चाकू ले सकते हैं। अब इसको इस तरह चेक करेंगे। देखिए कितना बढ़िया बन चुका है। अब इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो लीजिए हमारा कप केक बनकर रेडी हो चुका है। अब इसको एक चाकू लेंगे। अब इसे देखिए इस तरह कर लेंगे। अब इसको एक प्लेट में पलट लेंगे। देखिए इसी तरह सभी को निकाल लेंगे। तो देखिए हमारा कप केक बनकर रेडी हो चुका है।